आज मैं आपके साथ डिसकस करने जा रही हूँ English Dictionary का सबसे पहला word A back और मैं आपको बताऊंगी कि इस word का meaning क्या है और इसको हम कैसे यूज़ कर सकते हैं दोस्तो आप a back का मतलब इस word को देख कर भी समझ सकते हैं जैसे हमें पता है कि back का मतलब होता है पीछे इसी तरह a back का मतलब भी होता है पीछे या पीछे की और जिसको हम English में behind, towards the back और at the back भी बोल सकते हैं आइए देखते हैं कि हम इस word को किसी sentence में कैसे यूज़ कर सकते हैं दोस्तों मैंने यहाँ पे एक sentence लिया है there are green fields a back of the building जिसका मतलब है इस इमारत के पीछे हरे खेत हैं तो जैसे मैंने आपको बताया कि a back का मतलब होता है पीछे या पीछे की और उसी तरह यहाँ पे इस sentence में a back ये बताने के लिए यूज़ किया गया है कि इस building के पीछे हरे खेत हैं तो I hope कि यहाँ से आपको इस word का मतलब clear हो गया होगा Friends, यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगी कि इस word को अकेले में बहुत कम use किया जाता है जादा तर इस word का use एक idiom जानिक एक महावरे के रूप में किया जाता है English में एक idiom है to be taken aback जिसका मतलब होता है to be shocked और to be surprised Hindi में इसका मतलब है हैरान हो जाना यह देखने के लिए कि इस idiom को use कैसे करते हैं मैंने यहाँ पे लिए है दूसे sentence पहला है सीता वोस टेकन aback बाई राम्स बिहेवियर मतलब सीता राम के वेवहार को देखकर चौंग गई और दूसरा है I was taken aback by his performance जानी के मैं उसकी performance को देखकर हैरान हो गई So I hope friends कि इस वीडियो से आपको यह clear हो गया होगा कि इस word का मतलब क्या है और उसे कैसे use करते हैं अगर आपको यह मेरे वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज इस वीडियो को like and मेरे चैनल को subscribe करना मत भूलेगा Thank you